हेलो स्टूडेंट्स, पिछले लेक्चर्स तक हम लोग डिस्कस करते आ रहे हैं अपनी क्लास इलेवेंथ में यूनिट्स और डायमेंशंस। यूनिट्स और डायमेंशंस हमने डिस्कस की, हमने MEASUREMENTS डिस्कस किया और भी बहुत सारी चीज़ें हम डिस्कस करते चले आ रहे हैं, छोटी मोटी प्रॉब्लम्स भी करते आ रहे हैं। और ओह शट, गलती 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 वो भूल गए, वही मैं बात कर रहा हूँ गलती। आज का टॉपिक जो है वो हमारा है गलती, it means errors in measurement. देखिए गलतियां हमसे होती हैं, एरर हमसे हर जगह होती है। कभी-कभी हम घर में गलती करते हैं, मम्मी की डांट खाते हैं, मार भी खाते हैं, हो जाता है कई बार। हम मैं अक्सर बात करते हैं ना, बैंड बजता है, बैंड, कुछ लोग कहते हैं एनर्जी बैंड, मैं कहता हूँ बैंड बजता है। तो गलतियाँ हो जाती हैं और गलती जब होती है तो अगर पहली गलती हुई तो डांट पड़ती है, दूसरी गलती हुई तो मार पड़ती है। यही चीज़ें फिजिक्स में भी होती है कि फिजिक्स में आप कितनी ही परफेक्शन से कोई भी काम करें, आपसे गलती होती है। गलती किसी भी तरह से हो सकती है, चाहे वो हमारी मेजर, मेजरमेंट करते हुए हमारा इंस्ट्रूमेंट कर थोड़ा प्रॉब्लम कर रहा हो इसलिए हो सकती है, हमारी केयरलेसनेस के कारण भी हो सकती है कि हम मेजरमेंट तो इधर कर रहे हैं, बात उधर बात कर रहे हैं। दो फ्रेंड बैठे हैं, एक ने मेजरमेंट इधर से किया, बोला नाप, मेजरमेंट मेजर करो, पीछे से किसी ने ऐसे कर दिया। तो ये सारी चीज़ें चलती रहती हैं हमारी, और फिर गलती होगी, चाहे वो सिस्टमेटिक गलती हो, चाहे वो प्रोसेस की गलती हो, चाहे एटमॉस्फेरिक गलती हो, गलती होनी है। तो फिजिक्स के में भी हम लोग बात करते हैं, जब हम किसी भी चीज़ को मेज़र करते हैं तो MEASUREMENTS के दौरान कोई भी चीज़ चाहे कितनी ही परफेक्शन से करते हो, एनी टाइप ऑफ मेथड, हमने पूरा कंसंट्रेशन लगा दिया, but still there is a difference between true value and measured value. जो उसकी एक्चुअल वैल्यू होगी और जो हमने मेजर की होगी, उन दोनों के बीच एक थोड़ा बहुत डिफरेंस जरूर होगा, उसको हम कहते हैं एरर। देखिए गलती यानी एरर, जैसे हम कहते हैं ना कि मैंने एक एक्सपेरिमेंट किया, 9.8 वैल्यू आनी चाहिए थी जी की, मेजर की, आ कितनी रही है 9.7, हो गई ना गलती। मुझे बोर्ड की लेंथ यहाँ से यहाँ तक मेजर करनी है, इसकी जो लेंथ है वो है 4 फीट। मैंने स्केल लिया, मेजर करना शुरू कर दिया, मेजर करके पहुंचा 3 फीट 11 इंचेस, एक इंच का गलती हुई ना। तो ये जो गलतियां हो रही हैं, चाहे कितनी ही परफेक्शन के साथ हम काम कर रहे हैं, हमने खूब कोशिश कर लिया, लेकिन थोड़ा बहुत हमें गलती ज़रूर होती है और यही गलतियां हमारी एरर कहलाती हैं। मेजर्ड वैल्यू में जो गलतियां हम कर जाते हैं वही कहलाती है ERRORS IN MEASUREMENT। तो अगर इसको बोला जाए तो कह सकते हैं कि the difference between The difference between measured value and true value is called error. तो जो डिफरेंस आ रहा है वो हमने कहा ये एरर होता है जी। अब इस टॉपिक में हम लोग एक्सपेरिमेंट्स के दौरान ट्रू वैल्यू कैसे फाइंड आउट होता है या एरर कैसे निकालते हैं, absolute error, relative error, mean absolute error, percentage error, इन सब के बारे में डिस्कस करेंगे। कहने को छोटा सा टॉपिक है, टॉपिक है भी बहुत छोटा, पर इसकी इंपॉर्टेंस फिजिक्स में बहुत ज़्यादा है। हम लोग जब तक मेजर्ड वैल्यू मेजरमेंट्स करते हैं, एक्सपेरिमेंट्स करते हैं, हर जगह इसका आता है। और 99% तो मैं कहूँगा एक ना एक प्रॉब्लम, चाहे नीट हो, चाहे एडवांस हो, चाहे मेंस हो, हर एक में इस टॉपिक की ज़रूर मिलती है। तो आज जो टॉपिक हम डिस्कस करेंगे उसमें केवल और केवल एरर, एरर्स में एब्सोल्यूट एरर, ये मेजरमेंट करना, ट्रू वैल्यू मीन करना, रिलेटिव एरर निकालना, इन सबको मेथड करेंगे, निका, कोशिश करेंगे निकालने की, और फिर कैसे इसकी प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। आज का टॉपिक यहाँ तक करेंगे। इसके, इससे रिलेटेड कभी ना कभी प्रॉब्लम्स आती भी रही हैं, और जो नीट वगैरह में आती हैं वो तो कुछ अच्छी प्रॉब्लम भी आती हैं। देखने में बड़ा सिंपल टॉपिक लगेगा आपको और है भी ईजी। तो हमने कहा the difference between measured value and true value is called error. अब प्रॉब्लम आती है जब हम कह रहे हैं जी हमसे गलतियां तो होती ही होती हैं, जब गलती होती ही होती है तो फिर ट्रू वैल्यू कैसे आएगी भाई, फिर हम ट्रू वैल्यू कैसे कैलकुलेट करेंगे, क्योंकि ट्रू वैल्यू भी हम ही को निकालनी है और मेजरमेंट भी हम ही करते हैं एक्सपेरिमेंट में। तो फिर ट्रू वैल्यू निकालने का ज़रिया क्या है, कैसे ट्रू वैल्यू निकालेंगे? तो उसके लिए देखिए सोच के देखते हैं, करते हैं थोड़ा सा काम कि हम लोग क्या करते हैं फिजिक्स में। हम लोग कोई एक्सपेरिमेंट किए, मान लीजिए एक एक्सपेरिमेंट किया, उसमें ए वन वैल्यू आया, दोबारा किया ए टू आया, थर्ड टाइम किया ए थ्री आया, डैश डैश अप टू हमने एन टाइम्स किया और हर बार उसकी वैल्यू आती गई। पहली बार में ए वन, फिर ए टू, फिर ए थ्री, फिर A four and so on A N तक। अब ट्रू वैल्यू निकालने का जो मेथड होगा वो क्या होगा, इनका मीन ले लीजिए, इनका मीन ले लीजिए, यानी ट्रू वैल्यू हम कैसे करेंगे, A mean that is true value A one plus A two plus A three plus dash dash up to A N divided by N. तो ये जो कौन चीज आई A M, this is called true value.
तो ट्रू वैल्यू केवल तब आ सकती है अकॉर्डिंग टू द फिजिक्स जब हम किसी मेजरमेंट्स के वैल्यू का एवरेज ले लें, मीन ले लें। जैसे हमने कोई एक्सपेरिमेंट किया थ्री टाइम्स फिर मीन लिया, और हम करते हैं फाइव टाइम्स फिर मीन लेते हैं, तो नो डाउट जब फाइव टाइम्स करेंगे तो उसके द्वारा लिया गया मीन, वो जो वैल्यू आएगा दैट इज़ मोर एक्यूरेट, वो हम ज़्यादा ट्रू वैल्यू कहेंगे, वो ज़्यादा नियर बाई होगा। इसलिए हम बहुत सारे मेजरमेंट्स करते हैं और बहुत सारे मेजरमेंट करने के बाद उनका मीन ले लेते हैं, तो उसको हम कहते हैं ट्रू वैल्यू। देखिए अब एब्सोल्यूट एरर, एब्सोल्यूट एरर क्या होता है कि जैसे हमने कहा कि जो एरर है it is the difference between the mean value and measured value. तो absolute error is the magnitude, जो एरर है उसका मान, उसकी वैल्यू। तो absolute error is the magnitude of difference between true value and measured value. Absolute error true value का और मेजर्ड वैल्यू का डिफरेंस है, इसको हम कहते हैं एब्सोल्यूट एरर, यानी कितना वो हो सकता है। देखिए अगर मैं कहता हूँ मेरी ट्रू वैल्यू क्या है, अभी हम थोड़ी देर पहले डिस्कस किए हैं कि ट्रू वैल्यू क्या होता है। ट्रू वैल्यू कि अगर किसी एक्सपेरिमेंट को हमने नंबर ऑफ टाइम्स परफॉर्म किया, हमने एक चीज़ को बहुत बार किया और हर बार रिजल्ट हमने नोट किया, then the mean of these results, mean of these readings is true value. तो ट्रू वैल्यू के लिए हम, हम क्या कहेंगे, if A one, A two, A three dash dash up to A N are the results of an experiment, then the true value is AM that is equals to A1 plus A2 plus dash dash up to AN divided by N. तो ये इसका ट्रू वैल्यू का फॉर्मूला आ गया। याद रखिएगा कि this is the formula of true value. अब हम लोग निकाल क्या रहे हैं, हमने निकालना है एब्सोल्यूट एरर। तो एब्सोल्यूट एरर के लिए मैंने क्या कहा, it is the magnitude of error difference between true value and measured value. तो एब्सोल्यूट एरर क्या होगा, एब्सोल्यूट एरर इसमें आएगा, सबसे पहला एब्सोल्यूट होगा delta A one, that is error in the measurement of A one. A one को जब हमने मेजर किया तब एरर कितना रहा, तो उससे डिनोट करेंगे डेल्टा ए वन, ए वन से बेटा, और that is A one minus A M. So यहाँ से क्लियर हो रहा है कि एरर क्या है, एब्सोल्यूट एरर, एब्सोल्यूट एरर क्या है, A one minus A M. Similarly जैसे जैसे हम आगे चलेंगे क्या होगा, absolute error in the measurement of A two कितना होगा, डेल्टा ए टू, और ये कितना आएगा, A two minus A M, dash dash, last क्या आएगा, delta A N, and that is A N minus A M. तो अगर हमें एब्सोल्यूट एरर कैलकुलेट करना है तो एब्सोल्यूट एरर कैसे मेजरमेंट करोगे, हर बार जितनी भी बार हमने रीडिंग लिया, जितनी भी बार हमने रिजल्ट निकाला, उस रिजल्ट का डिफरेंस निकालना है ट्रू वैल्यू के साथ। And the difference between result या experimental value and true value is called absolute error. अब देखिए एक छोटी सी बात करते हैं, एरर जो आएगा, जो आपका एब्सोल्यूट एरर है वो पॉजिटिव भी हो सकता है, वो नेगेटिव भी हो सकता है। जो एब्सोल्यूट एरर है वो पॉजिटिव भी हो सकता है, वो नेगेटिव भी हो सकता है। कैसे होगा देखिए, अगर हम कहते हैं कि जी ट्रू वैल्यू तो है थ्री और मेजर्ड वैल्यू आया है 2.9, तो एब्सोल्यूट एरर कितना हो जाएगा, delta A is equals to 2.9 minus three, that is minus zero point one. आ गया ना नेगेटिव एब्सोल्यूट एरर। और अगर हम कहते हैं मेजर्ड वैल्यू हमारा है 3.1, तो ये हो जाता delta A that is equals to 3.1 minus three is equals to 0.1। तो आप यहाँ देख पा रहे हो कि जो एब्सोल्यूट एरर है वो हमारा नेगेटिव भी हो सकता है, वो हमारा पॉजिटिव भी हो सकता है, दोनों तरह का हो सकता है। लेकिन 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 हमें लेना कैसा है बेटा, हमें लेना है पॉजिटिव। इसको हम कह सकते हैं कि गलती होती है ना, उसकी नेचर ही पॉजिटिव होती है, एडिटिव होती है नेचर। एरर की नेचर एडिटिव है। कैसे एडिटिव है देखो, हमने पहली बार गलती करी, मम्मी ने डांट लगाई, दोबारा गलती करी, मम्मी ने और जोरों की डांट लगाई, और गलती से अगर तीसरी बार गलती हो जाएगी ना, तो चौथी बार गलती करने लायक नहीं छोड़ा जाएगा आपको, फिर तो आपकी पिटाई लगेगी।
तो वही कंडीशन यहाँ है कि एरर क्या है, एडिटिव है। देखिए पहली बार जो गलती हुई इसके बाद दोबारा जब गलती हुई ना तो पहली की भी सज़ा मिली, जब तीसरी बार गलती हुई तो पहली दो की भी सज़ा मिल गई आपको। हर बार एडिशन होता गया। मैं यहाँ इसको इसलिए कह रहा हूँ थोड़ा अलग ढंग से, लेकिन उसको देखिए कि एरर की जो नेचर है वो एडिटिव है और हम हमेशा काउंट कौन सी एरर काउंट करेंगे, मैक्सिमम वाली, सबसे बड़ी गलती काउंट करेंगे। तो अब देखते हैं हो क्या रहा है कि जो आगे की कैलकुलेशन होगी, हमने कहा एब्सोल्यूट एरर कैसी होती है, एब्सोल्यूट एरर होती है हमारी पॉजिटिव भी और नेगेटिव भी, बट जब हम मीन एब्सोल्यूट एरर लेंगे तो हम केवल इसका मैग्नीट्यूड देखेंगे। तो अब बात आती है mean absolute error. Mean absolute error कितना होगा, इसको लिखेंगे delta A M bar that is equals to modulus of delta A one plus modulus of A two plus dash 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 up to modulus of delta A n divided by n. तो ये हमारा हुआ मीन एब्सोल्यूट एरर। हमने जितना भी एब्सोल्यूट एरर आया था उन सबका मैग्नीट्यूड लिया, मैग्नीट्यूड यानी पॉजिटिव पार्ट लिया, साइन हटा दिया उसका। जब साइन हटा दिया तो ये आया डेल्टा ए वन, ये डेल्टा ए टू, सबका मोड लेकर उसके नंबर ऑफ टर्म से डिवाइड किया, that means this is called mean absolute error. तो इसका मतलब जब हम एक्सपेरिमेंटल वैल्यू रिजल्ट लिखते हैं तो कैसे लिखते हैं, now the results is, result जो लिखते हैं वो क्या लिखते हैं हम कि A M plus minus delta A M bar. हमारा तरीका होता है ये लिखने का। हम जब भी रिजल्ट लिखेंगे हम लिखेंगे ट्रू वैल्यू प्लस माइनस इतना, यानी इतनी गलती हो सकती है। हमने जो मेजरमेंट किया, जैसे मीटर स्केल लीजिए, मीटर स्केल से हम नापते हैं, सबसे मिनिमम काउंट कितना हो सकता है, वन एम एम। तो वन मिलीमीटर सबसे मिनिमम हो सकता है, तो गलती भी वन मिलीमीटर की हो सकती है ना। तो हम यही कहते हैं कि भाई उस एपरेटस से इतने की गलती हो सकती है। ऐसे यहाँ बात कर रहे हैं तो हमने एरर जब कैलकुलेट किया मीन एब्सोल्यूट एरर, तो ट्रू वैल्यू है रिजल्ट ऐसे लिखेंगे mean true value plus minus इतना, इतनी वैल्यू उसकी कम भी हो सकती है मेजरिंग मेजरमेंट में और इतनी वैल्यू उसकी ज़्यादा भी हो सकती है मेजरमेंट के दौरान। अब हम बात करते हैं रिलेटिव एरर की। अब हम बात कर रहे हैं रिलेटिव एरर की। तो रिलेटिव एरर या फ्रैक्शनल एरर इसे कहते हैं, रिलेटिव या fractional error. This error is the ratio of mean absolute error with the true value. हमने अब तक कैलकुलेट किया था ये mean absolute error delta A M bar Now the ratio of delta A M bar with del A M, ये क्या हुआ? Mean absolute error, this is the true value. So the ratio of mean absolute error with true value is called relative error. Similarly अब आगे हम निकालते हैं, कैलकुलेट करते हैं परसेंटेज एरर। तो परसेंटेज एरर क्या होगा? परसेंटेज एरर कहलाता है relative error into 100। So the percentage error is the relative error into 100। हम इसे कैलकुलेट करते हुए ये भी लिख सकते हैं delta A M bar upon A M into 100। तो बेटा हम लोगों ने आज क्या किया, हमने आज कैलकुलेट किया एरर्स के विषय में, थोड़ा सा नॉलेज लिया कि फिजिक्स में एरर होते क्या हैं, एरर की इंपॉर्टेंस क्या है, एरर है क्या। हमने कहा जी एरर होता है जो चाहे कितनी भी परफेक्शन से वर्क किया जाए वो होना ही होना है, चाहे वो एक्सपेरिमेंट के दौरान हो जाए, मेथड ऑप्ट करने में हो जाए, हमारे इंस्ट्रूमेंट में कोई एरर हो, हमारी कॉन्शियस थोड़ी गड़बड़ हो जाए, हम लोग काम कर रहे हैं और थोड़ा ध्यान कहीं और दूर से हो जाए, कोई शैतानी दिमाग में आ जाए, मीन्स कहीं ना कहीं हमारे से जब हम कुछ भी कर रहे हैं, और सही मायने में तो कितने ही आप परफेक्शन के साथ भी करें तो भी थोड़ा बहुत मेजरमेंट में गलती होगी। वो जो मेजरमेंट में एरर आएगा, जो डिफरेंस आएगा ट्रू वैल्यू का और एक्सपेरिमेंटल वैल्यू का, उसे हम कहते हैं एरर। उसके बाद में हमने कहा magnitude of the difference between measured value and true value is called absolute error. फिर हमने कैलकुलेट किया था मीन एब्सोल्यूट एरर, तो जितनी भी एरर्स आई उन सबका मीन जो होता है that is called mean absolute error. Then relative error और फ्रैक्शनल एरर, तो the ratio of mean absolute error with the true value is called relative error. And last percentage error, percentage error कहलाता है रिलेटिव एरर इंटू 100। तो हम किसी भी एक्सपेरिमेंट को करते हैं, उसकी परसेंटेज एरर निकालते हैं, कैलकुलेट करना होता है और पता चलाते हैं कितनी हम एरर कितना परसेंट कर पाए हैं। तो ये तो था आज के लिए। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे कोई भी इसके एग्जाम्पल्स कि हम लोग कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं इन एरर्स को। Okay, thank you.